जै जिनेद्र, मैं संगीता गंगवाल मुंबई से हैं। मैं सबसे पहले निलम जी को बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ जिन्होंने हमें रिलेशन्शिप के बारे में कहने का एक मौका दिया। मैं एक पोयम द्वारा अपनी बात रखती हूँ। जो कह दिया वह शब्द थे, जो नहीं कह सके वह अनुबूती थी। और जो कहना है मगर कह नहीं सकते वह मरियादा है। जिन्दगी का क्या है आकर नहाया और नहाकर चल दिये। बात पर गौर करना पत्तोसी होती है। कहीं रिष्टो की उम्र आज हरे है तो कल सुखे। क्यों नहम जडो से रिष्टो को निभाए। रिष्टो को निभाने के लिए कभी अन्धा, तो कभी गुंगा, तो कभी गहरा होना पड़ता है। ठमती नहीं जिन्दगी कभी किसी के बिना, मगर गुजरती भी नहीं है अपनों के बिना। रिलेशन्शिप यह शब्द आते ही बहुत सारे रिष्टे हमारे दिमाग में आ जाते हैं। जैसे माबाप का, पती-पतनी का, भाई-बहन का, मामा-मामी का, गुरु का भक्त से न जाने कितने रिष्ट। पर हम सब शायद एक बात भूल जाते हैं, एक गहरा रिष्टा, जो खुद से खुद का होता है। क्या हमने कभी खुद को प्यार किया, क्या हमने कभी खुद को एप्रिशेट किया, अगर मैं अपने आप से ही खुश नहीं हूँ, तो हम कैसे दूसरों को खुशी दे सकते हैं। मुझे लगता है, जो मेरे पास होगा, मैं वही सबको बाटूँगी। इसलिए मेरा मानना है कि हमें सबसे पहले खुद से प्यार करना चाहिए। तभी हम इस रिलेशन्शिप को बहुत अच्छी तरह से निभा सकते हैं। थैंक यूँ